आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Question is the which of the following most abodent type of antibody हमसे बोलागा है कि इन में से कौन सी most abodent type of antibody है तो बात करते हैं antibody की So option 1 में कादर का IgA IgA हमारी क्या होती है एक प्रकार की antibody होती ही जो हमारी body में 15 to 20% present होती है and ये हमारी second most antibody होती है ठीक है? तो ये हो गया गलत and second न में का बलका IgG IgG होती ही जो हमारी 80% present होती ही सबसे ज़्यादा most of the amount इसका present होता है हमारी body में IgG का and ये हमारी क्या होती है most evident antibody antibody तो हमारा answer क्या हो जाएगा? option 2 हो जाएगा and हमसे क्या बो लगा है? IgE IgE जो हमारी होती है वो allergy के लिए responsible होती है for the allergy के लिए क्या होती है? responsible होती है and ये क्या होती है हमारी जो basophil जो होती है basophil की surface membrane पर ये होती है present कहां पर present होती है basophil की surface membrane and जो last and final हमें दरकी IgM ये हमारी 5-10% हमारी body में present होती है और ये हमारी होती है largest antibody या फिर largest IgE तो हमसे क्या पूछा खाया था कि most evident type of antibody तो वो है हमारी 80% जो हमें मिलती है IgE so option 2 is correct answer Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलें से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ये डाउनलोड करे doubtnet आप या WhatsApp कीजे अपने doubts 8444 पर